क्या मेरी बातों पे आप लोग थोड़ा गौर करेंगे? मैं योग्य और अयोग्य की बात कर रहा हूँ। आप लोग देखे होंगे अच्छे अच्छे संस्थानों में योग्य और अयोग्य की बातें होती है। जिन बच्चों को, जिन छात्रों को योग्य शिक्षकों की ज़रूरत पड़ती है या होती है, वे लोग योग्य शिक्षक से दूर हो जाते हैं और सिर्फ़ योग्य छात्र ही योग्य शिक्षक के पास पहुँच पाते हैं। यदि योग्य शिक्षक योग्य छात्र को या तेज तराक छात्र को कुछ बेहतर बनाता है तो उसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, उसमें कोई बड़ाई नहीं है। लेकिन यदि आप अयोग्य को योग्य बना देते हैं तो ये आपकी बहुत बड़ी सफलता हो जाएगी। योग्य को थोड़े मेहनत से भी आप बेहतर और अच्छा बना सकते हैं, लेकिन अयोग्य को आप लोगों को और छात्र चाहे प्रतिभागी हो, उनको दोनों को मेहनत करना पड़ेगा। मैं अधिक संस्थानों में देखता हूँ, विद्यालय हो, कॉलेज हो, चाहे और कुछ भी हो, वहाँ पे प्रवेश परीक्षा का एक माध्यम बना दिया जाता है योग्य शिक्षक, योग्य छात्रों को चुनने का। इसमें होता क्या है, सीटें एक सीमित होती है। मान लीजिए आपके पास सीटें सौ है तो वहाँ पे परीक्षा देने वाले लोगों की संख्या हज़ार, दस हज़ार के पास हो जाएगी। तो उनमें जो सबसे अच्छे छात्र होते हैं उनका ही सिलेक्शन हो पाता है, जो बहुत ही योग्य होते हैं, बहुत ही तेज तर्राक होते हैं। लेकिन वे कमज़ोर छात्र जिनको ज़्यादा उन अनुभवी और योग्य शिक्षकों की ज़रूरत पड़ती है, वे लोग छट के बाहर आ जाते हैं। तो ये तो अयोग्य, जिनको ज़्यादा ज्ञान और शिक्षा की ज़रूरत पड़ती है, उन छात्रों के साथ अन्याय ही है। जिनको ज़्यादा ज्ञान की ज़रूरत है, जिनको ज़्यादा शिक्षा की ज़रूरत है, वे अयोग्य अयोग्यता के कारण उन योग्य शिक्षकों से दूर हो जाते हैं। यदि आप योग्य को योग्य बनाते हैं तो उसमें कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप एक अयोग्य को योग्य बनाते हैं तो आप बहुत बड़े सफल और अच्छे कुशल शिक्षक कहे जाएँगे। तो मेरा कहना है कि इन अयोग्य या कमज़ोर छात्रों को पहले आओ, पहले पाओ के तर्ज पे संस्थानों में प्रवेश मिले, जगह मिले तो वे भी अपना भविष्य बहुत ही अच्छा बना सकते हैं। और उन योग्य और कुशल शिक्षकों का भी पता चलेगा कि वो कितने योग्य और कुशल हैं। वे अपनी योग्यता का जो प्रमाण है, उन अयोग्य छात्रों को योग्य बना करके कैसे देते हैं। यदि ये मेरा विचार आप लोगों को अच्छा लगेगा तो प्रतिक्रिया दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए वीडियो को और बेल आइकन दबा दीजिए। ये मेरे विचार हैं, आप लोगों को बुरा भी लग सकता है, गलत भी मुझे ठहरा सकते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया तो मुझे जरूर दीजिए। नमस्कार।